ओम शांति। आज विश्व कल्याणकारी बाप अपने अति स्नेही अति लाडले बच्चों से मिलन मनाने के लिए आए और बाबा ने हमें सर्वशक्तिवान को साथ रख साक्षी स्थिति में स्थित हो तख्त नशीन बनने की विधि समझाई है। आइए रिवाइज करते हैं आज के 10 दिसंबर 2023 के बाप दादा के अव्यक्त रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को। बाप दादा को कौन सी रेखाएं बच्चों के चेहरे से दिखाई दे रही हैं? स्नेह, सहयोग। बच्चों के दिल से बाप दादा कौन सा गीत सुन रहे हैं? मेरा बाबा। बच्चों के दिल के गीत का रिस्पॉन्ड बाप दादा क्या कहकर कर रहे हैं? ओ मेरे अति प्रिय बच्चे, ओ मेरे स्नेही लाडले बच्चे। विश्व की आत्माओं के दुख दूर करने के सूक्ष्म साधन कौन से हैं? चेहरा, नयन, दो शब्द। हमारी कौन सी तीन चीज़ें किसी आत्मा को परिवर्तन कर सकती हैं? मूरत, वृत्ति, दृष्टि। कौन सा नशा हमारे चेहरे और चलन से दिखाई देना चाहिए? मेरे जैसी खुशनसीब सारे कल्प में कोई आत्माएं नहीं है। ब्राह्मण अर्थात खुशी की जीवन, उदास अर्थात माया के दास। बाप दादा सदा हर एक बच्चे को कैसा देखना चाहते हैं? खुशनुमा चेहरे में, खुशनसीब के नशे में, खुशी की खुराक से तंदुरुस्त, सदा खुशी के खजाने से संपन्न। कौन सा एक लक्ष्य रखना है? कुछ भी हो जाए, चाहे आपके मन की स्थिति द्वारा, चाहे कोई अन्य आत्माओं द्वारा, चाहे प्रकृति द्वारा, चाहे वायुमंडल द्वारा, कुछ भी हो जाए मुझे खुशी नहीं छोड़नी है। बाप कौन सी शुभ आश रखते हैं? एक एक बच्चा बाप कौन सी शुभ आश रखते हैं? एक एक बच्चा राज्य अधिकारी सो विश्व अधिकारी हैं। बोझ कब होता और कब हल्के हो नाचते रहते? बोझ होता है मैंने किया, मैं करती हूँ, मैं करता हूँ। हल्के हो तब नाचते जब बाप साथ है, बाप का कार्य है, बाप करा रहा है। बाप दादा ने तीन मिनट की ड्रिल कराई। एक सेकंड में फुल स्टॉप लगाओ और अशरीरी स्थिति में स्थित हो जाओ। सफलता मूर्त आत्माएं परखने की शक्ति द्वारा किसे पहचान निर्णय ले सकती हैं? बाप को, अपने आप को, अपने श्रेष्ठ कर्तव्य को, समय को, ब्राह्मण परिवार को। मनसा वाचा कर्मणा हर प्रकार से सेवा में सफलता प्राप्त करने का आधार क्या है? परखने और निर्णय करने की शक्ति।
हम कौन हैं? खुशनसीब, प्रकृति जीत, सफलता मूर्त, मास्टर मायापति, बाप समान लाइट, साक्षीपन के तख्त नशीन आत्मा, स्वराज्य अधिकारी सो विश्व राज्य अधिकारी, बाप दादा के अति प्रिय अति स्नेही लाडले बच्चे, मास्टर प्रेम के सागर, मास्टर सुख के सागर, मास्टर खुशी के सागर, करावनहार के इंस्ट्रूमेंट, कोटों में कोई, कोई में कोई। क्या होने से क्या होता है? खुश रहने से बातें खेल लगती, सेवा का बोझ उठाने से थक जाते, युद्ध करने से मन बुद्धि थक जाता, साक्षीपन की सीट से नीचे आने से खुशी कम हो जाती, ज्ञान योग की लाइट माइट से संपन्न बनने से किसी भी परिस्थिति को सेकंड में पार कर लेते। हम बच्चों प्रति बाप दादा की शिक्षा समझानियाँ इस प्रकार हैं। चारों सब्जेक्ट्स में अलर्ट रहना, बोझ नहीं उठाओ, बोझ बाप को दे दो, कभी किसी बात में अलबेले नहीं बनना, दृढ़ संकल्प रखो और बातों को भूल जाओ। सेवा भी एक डांस समझो, खेल समझो, थको नहीं। अभी जितनी और जैसी शक्ति चाहिए जमा कर लो। खेल देखने की साक्षीपन की सीट पर सदा स्थित रहो। लौकिक कार्य ट्रस्टी होकर करना, मैंपन में नहीं आना। एक ही पुरुषार्थ करो कि साक्षी और खुशनुमा तख्त नशीन रहना है। संस्कार अभी भरने हैं, फिर वही भरे हुए संस्कार सतयुग में कार्य करेंगे। लौकिकपना नहीं हो, लौकिकपन है तो लौकिक कार्य में भी समर्पण हो। माया के बहुरूपी रूप की पहचान और नॉलेज अच्छी तरह से धारण कर लो। साक्षीपन के तख्त नशीन आत्मा कभी भी कोई समस्या में परेशान नहीं हो सकते। ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। बाप दादा के हम अति स्नेही बच्चों को वह सदा ही खुशनुमा देखना चाहते हैं, जिसके लिए हमें सदा खुश रहने का पुरुषार्थ करना है। और पुरुषार्थ यही है कि पुरानी बातों का सिमरन नहीं करना, कभी सेवा को या किन्हीं बातों को बोझ नहीं समझना। सभी बोझ को बाप को देकर सेवा को खेल समझकर खेल कर आगे बढ़ते रहेंगे तो सदा ही स्वयं भी लाइट रहेंगे और अन्य आत्माओं को भी हल्का रख सकेंगे। ओम शांति।